अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और कुछ दिन पहले आपके सामने इसी हॉल में वीडियो बनाई गई थी जिसमें एक स्प्लिट एसी की आपको बताया गया था कि अंडरग्राउंड पाइपिंग कैसे की है, ड्रेन पाइप, और दूसरे आपको यूनिट बताए थे, तीन यूनिट जिनकी पाइपिंग अभी नहीं हुई थी वो ये हैं, इनकी पाइपिंग हो चुकी है। कॉपर पाइपिंग अभी नहीं हुई लेकिन ड्रेन पाइपिंग हो चुकी है। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि कैसे ड्रेन पाइप हुई। एक ही वॉल पर तीन एसी हैं और एक ही लाइन में आगे की तरफ, और एक वाशरूम में ही इसके जो है पाइप जा रहे हैं। तो कैसे इसकी पाइपिंग की, सीलिंग से हमने नीचे यानी कि ड्रेन तक जो लिया है, जो मेजरमेंट की है वो ये है कि मैक्सिमम एसी से ऊपर पाँच छः इंच का गैप ज़रूर होना चाहिए। एक फ़िट की हाइट वाला आप एसी मैक्सिमम कह लें कि एक फ़िट की हाइट है। स्प्लिट एसी एक टन डेढ़ टन हो, मैक्सिमम एक फ़िट होता है। तो वो हमने मुकम्मल जो है उसकी ऊपर से नीचे तक यानी कि 18 से 19 इंच नीचे ये ड्रेन छोड़ दी। अब ये ड्रेन यहाँ पर लगाई, एल्बो यहाँ पर ये 45 डिग्री सेंटी जो हमने डिग्री ये लगा दी है, इसके ऊपर हमने आ, कट कर देंगे जब एसी बैठाना होगा। अभी ऊपर से डेड किया हुआ है अभी, आ, तब हम इसको कट करके कटिंग करके जो ड्रेन एसी की ड्रेन का पाइप है वो इसमें इन कर देंगे और एसी को फ्लेयर नट टाइट करके बिठा देंगे। एसी अपने लॉक पर आ जाएगा, बिल्कुल अपनी पोजीशन पे आ जाएगा। और यहाँ पर जो है ये दूसरा एसी है, नीचे से ड्रेन इस तरफ आई और इसका अलग सिस्टम, मतलब ये अगला एसी आ गया। सेंटर में मेन कनेक्शन, ये ड्रेन पाइप, यहाँ से ये देखें ये अलग से जा रही है, एल्बो नीचे से आगे आई और फिर एल्बो ये अलग से आगे। यहाँ टी भी यूज़ की जा सकती थी जो कि डायरेक्ट दोनों की एक ही ड्रेन हो जानी थी, लेकिन इससे हमें ये बेनिफिट होगा कि कोई एक ड्रेन अगर ब्लॉक होगी तो एक को ही हम सोल्व करेंगे, दूसरा एसी फिल फिल वक्त जो है हमारा बिल्कुल बेहतरीन चालू रहेगा। ये तीसरा एसी उससे आगे चलकर आ गया। इसमें भी सेम वही ऊपर से सेंटर में जो है इसके मेन कनेक्शन छोड़ दिए जाएंगे और लेफ़्ट पर इसके पाइप आ जाएंगे। और यहाँ पर साइज़ जो है हमने ज़्यादा दिया है सेंटर से, मैक्सिमम 16 इंच जो है, सत्रह इंच जो है लेफ़्ट राइट हमने दिया है इसमें गैप ड्रेन का और पाइप का, क्योंकि यहाँ पर दो टन का स्प्लिट एसी लगेगा, बॉडी उसकी लेंथ बड़ी होगी। तो ये ड्रेन पाइप है, सेम वैसे ही इसको काट के हम इसमें पाइप इन कर देंगे। तो इसी तरह ये ड्रेन नीचे आई और यहाँ पर बेंट और फिर आगे बेंट लगकर तीन लाइनें होगी, मतलब सब तीनों एसी एसी की आगे अलग अलग जा रही है। और यहाँ पर एक पाइप में ये आप देख सकते हैं बेंट लगा हुआ है, सॉरी जोड़ लगा हुआ है, तो यूनियन ये भी कह सकते हैं, लेकिन इसे जोड़ बोला जाता है, जोड़ ही है। तो जोड़ लगा हुआ है, तो ये जोड़ इसलिए कि पाइप लेंथ कम हो गई थी। तो इसके आगे जो है मुकम्मल लेंथ, फिर तीनों जो लाइन है ड्रेन की वो सीधी पीटर में, ठीक है, पीटर में चलेगी सीधी की सीधी। अब तीनों को हमने उसमें इन कर दिया है, मैक्सिमम आधा इंच अंदर डाल दिया है ताकि पानी जो है उसमें टपकता रहे और इजीली जो है हमारे एसी वर्क करे। अब तीनों के अलग पाइप इसलिए डाले हैं कि किसी की ड्रेन तीनों में से जब ब्लॉकेज हो, एक की हो तो बाकी दो सही चलते रहे। अगर तीनों की हम एक ही रखते हैं तो ज़ाहिर सी बात है कचरा ज़्यादा पैदा होना था, तो एक ब्लॉक हो जाती, वो एक ही होनी थी ड्रेन। तो ब्लॉक होने पर ये होना था कि जी हमें प्रॉब्लम ये होनी थी कि हमें तीनों एसी को फिल वक्त ऑफ करके जल्दी से ड्रेन को पहले क्लियर करना पड़ना था। तो ये मालिक का भी कहना था कि भाई तीन की अलग ही ड्रेन आप डाल दें, तो हमने तीनों की अलग ड्रेन डाल दी। और यहाँ पर एक और चीज़ क्लियर करता चलूँ कि ये जो पाइप है पॉपुलर का है, अच्छी क्वालिटी क्वालिटी का है। अंडरग्राउंड पाइपिंग जब भी करें तो अच्छी क्वालिटी का पाइप यूज़ करें। और साथ ही साथ मैं ये बता दूँ कि ये पाइप जो है बत्तीस एम एम का है, कुछ लोग पच्चीस एम एम भी डाल लेते हैं। बत्तीस एम एम में ये है कि ये खुला डुला, इसमें किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं होती, बेहतरीन काम करते हैं। Split एसी के लिए एक टन, दो टन, तीन टन ये बेहतरीन काम कर जाते हैं। तो डेढ़ टन के लिए भी यहाँ पर डेढ़ टन और दो टन ही Air conditioner यूज़ होने हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और PCB Course अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं, एप्लीकेशन परचेज़ करना चाहते हैं, तो बहुत ही सस्ते में आपको पैकेज मिल रहा है। कॉन्टैक्ट नंबर आपके सामने मौजूद है, आप रिपेयरिंग सीख सकते हैं, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स कैसे काम कंपोनेंट जो है वो काम करते हैं, उनकी टेस्टिंग, उनकी वर्किंग, ये सारी चीज़ें आपको सीखने को मिल जाएगी। कॉन्टैक्ट करके आप PCB की प्राइस भी पूछ सकते हैं और फ्री में जो है कोर्स जो परचेज़ करेगा उसको फ्री में एप्लीकेशन भी मिल जाएगी HVAC की, जिसमें Air conditioner के बारे में कंप्रेसर कंप्रेसर की डिटेल और इसके अलावा तमाम एसी के कंपनीज़ के एरर कोड्स वगैरह, ट्रबल शूटिंग, ये सारी चीज़ें जिसमें आपको मिल जाएंगी। तो PCB Course परचेज़ करने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप राब्ता कर सकते हैं और उनसे मज़ीद information आप ले सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।